हेलो गाइस, मेरा नाम है विजय और आप देख मेरा YouTube channel info with vijay। तो इस वीडियो में गाइस हम स्टार्ट करेंगे prototyping between our these two artboards, जो कि है हमारी मेन स्क्रीन और सिटी स्क्रीन, जो कि है हमारी application weather app. तो अगर आपने पिछले वीडियोस नहीं देखे तो उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जहां से आप उन वीडियोस को देख सकते हैं और सीख सकते हैं यहाँ तक कि designing of this particular application. तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं प्रोटोटाइपिंग को, और उसके बाद हम जब प्रोटोटाइपिंग डन कर लेंगे then हम उसके बाद जितने भी हमारे ग्राफिकल एलिमेंट्स हैं उनको हम एक्सपोर्ट करेंगे सो that कि हम उन एलिमेंट्स का यूज कर सकें inside the Android Studio for the development of the application. So let get start with this video. तो सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा यहाँ पे प्रोटोटाइप टैब पे। तो जैसे प्रोटोटाइप टैब पे क्लिक करोगे, now you are in the prototype. तो आप देख सकते हो ये हमारी होम स्क्रीन है। तो अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो वापस अगर आप आर्टबोर्ड सेलेक्ट करोगे तो ये आपकी होम स्क्रीन है। अगर आप चाहो तो इसे भी होम स्क्रीन बना सकते हो, बट एक्चुअली में हमारी जो एंड्रॉइड होता है उसमें एक ही होम स्क्रीन होती है, तो ये ऐसा हमारी होम स्क्रीन एक्ट करेगी। देन आपको बाहर क्लिक करना है और देन आपको इस पर क्लिक करना है जो कि आपका नेविगेशन बटन है, एंड देन आपको ट्रैक करना है यहाँ पे। तो आप देख सकते हो इसके बीच में एक कनेक्शन स्टैब्लिश हो गया है। लेकिन अब यहाँ पे अगर देखो तो कीज एंड गेम पैड, तो हमें कीज और गेम पैड पे नहीं करना क्योंकि हम एक एक्चुअली में application डेवलप कर रहे हैं, तो हमें यहाँ पे टैप पे रखना है, यानी ऑन टैप, यानी जैसे हम इस पर टैप करेंगे देन ये हमारा आर्टबोर्ड का कनेक्शन होगा। देन यहाँ पे आप देख सकते हो डिफरेंट एक्शन है, transition, auto animate, overlay, scroll, previous artboard, audio playback और यहाँ पे स्पीच प्लेबैक। तो यहाँ पे अब डिफरेंट काइंड्स ऑफ थिंग्स भी आ चुके हैं क्योंकि Adobe XD अब धीरे धीरे करके काफ़ी एडवांस होता जा रहा है। तो ये कुछ नए ऑप्शंस भी आ चुके हैं। पहले यहाँ पे सिर्फ चार ही होते थे, यानी transition, auto animate, overlay, scroll to. तो अगर आपने प्रीवियसली वाले मेरे देखे होंगे तो उसमें आपको सिर्फ ये तीन नहीं दिखेंगे। अगर आपने प्रीवियस वीडियोस मेरे ध्यान से देखे होंगे तो ये अपडेट करने के बाद ये तीन ऑप्शन आए, तो अभी मेरे को इनका यूज़ नहीं करना है क्योंकि अभी मैं सिर्फ ट्रांजिशन पे ही रहने देता हूँ। प्रिजर्व भी कर सकते हो, स्क्रॉल पोजीशन बटन में से रहने देता हूँ। और ये डेस्टिनेशन अगर आप देखें तो यहाँ पे दो आर्ट बोर्ड दिखा रहा है, city screen, city screen BG और मेन स्क्रीन बीजी। अब दो इसलिए और दिखा रहा है क्योंकि ये दो भी हैं, लेकिन हमें वो दोनों तो जस्ट एज एक्सपोर्ट रेडी हमने कर रखे हैं। देन यहाँ पे आप देख सकते हो एनिमेशन डिजोल्व है, साइड लेफ्ट राइट। तो ये स्लाइड एनिमेशन जो हम Android Studio में डेवलप करते हैं, तो मैं आने वाले वीडियोस में आपको इनके भी ट्यूटोरियल दूंगा। तो यहाँ पर तो आप सिंपल डायरेक्ट कर सकते हो slide animation with the one click, but Android Studio में उसके आपको coding करनी पड़ती है, तो वो भी मैं आपको सिखाऊंगा। तो मैं यहाँ पे एनिमेशन जो है नन कर सकते हो आप, या फिर मैं यहाँ पे डिजोल्व रहने देता हूँ। तो डिजोल्व एनिमेशन मैं इसे रहने देता हूँ। तो ये हो चुका है हमारा connection for the navigation button to city screen. अब वापस आते हैं हमारे इस पर्टिकुलर बैक बटन पे क्लिक करते हैं और इसको हमें जब क्लिक करेंगे तो हम वापस जाना चाहते हैं मेन स्क्रीन पे। तो आप देख सकते हो सब कुछ सेम ही है, हमारा ट्रिगर इवेंट है टैप और एक्शन भी यहाँ पे ट्रांजिशन है और जो एनिमेशन है वो भी डिजोल्व सेट हो रखी है। अब एक और चीज़ है गाइस, यानी एक और सिनेरियो, जब हमारी सिटी स्क्रीन से हम मेन स्क्रीन पे जाएंगे, जब हम एडिट टेक्स्ट में हमारी एंट्री को कंप्लीट कर लेंगे, तो सपोज करो टेक्स्ट एंटर हुआ और यूजर ने एंटर प्रेस किया, देन हम वापस जाना चाहते हैं हमारी मेन स्क्रीन पे, तो इस केस में भी हमारा देख सकते हो एक्शन वगैरह वही प्रीवियसली वाले ले चुका है। तो ये हो चुकी है हमारी प्रोटोटाइपिंग डन। अब अगर आप रन पे क्लिक करोगे तो सिंपली हमारी मेन स्क्रीन से स्टार्ट होगा। तो सिंपली मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ रन पे, Then you can see now our application is running inside the Adobe run environment. तो हमारी application रन हो रही है। अगर आप देखें तो साइड से थोड़ा सा वाइट वाइट दिख रहा है, but that's okay because the image is actually white. तो इमेज भी काफ़ी वाइट है। तो अगर आप चाहें तो बैकग्राउंड भी यहाँ पे दे सकते हैं, बॉर्डर दे के आप कर सकते हो इस चीज़ को सॉल्व, बट मैं अभी बॉर्डर नहीं दे रहा। देन सिंपली यहाँ पे क्लिक करते हैं इस पे नेविगेशन बटन पे। Then you can see now we are inside the change city activity. तो अगर आप इस पर भी क्लिक करोगे तो अभी आप चले जाओगे वापस से मेन स्क्रीन पे अंदर। देन अगर इस पर क्लिक करोगे देन आप वापस चले जाओगे हमारी सिटी एक्टिविटी, और अगर इस पर क्लिक करेंगे तो वापस आ जाएंगे हमारी मेन स्क्रीन पे। तो ये तो बहुत ही सिंपल application है, इसमें दो ही स्क्रीन है। वैसे जो इतनी भी हम application डेवलप करते हैं एडवांस, तो उसमें काफ़ी सारी स्क्रीन हैं। तो आपने प्रीवियस मेरी सीरीज देखी होगी कि उसके अंदर मेरे को मैंने कितने कनेक्शन डिफाइन किए थे। तो उस समय गाइस यहाँ पे एक चीज़ और आपको ध्यान देनी होगी कि जो कंपोनेंट वाला फीचर था, तो अगर आप मैं डिज़ाइन पे जाऊँ वापस तो यहाँ वहाँ पे ये कंपोनेंट वाला फीचर नहीं था, अगर आपको याद होगा तो ये कंपोनेंट से काफ़ी चीज़ें पॉसिबल, आपको मल्टीपल स्क्रीन नहीं क्रिएट करनी होती, जो कि प्रीवियसली हमें पहले करनी पड़ती थी। बट अब कंपोनेंट के यूज़ से आप एक ही स्क्रीन की डिफरेंट कंपोनेंट्स क्रिएट कर सकते हो, और आप यहाँ पे जब एनिमेशन क्रिएट करोगे तो आप उस वहाँ पे डेस्टिनेशन वगैरह सेट कर सकते हो। तो वो चीज़ मैं आने वाले वीडियोस में आपको सिखाऊंगा। अभी फिलहाल आपको सिर्फ इतनी ही चीज़ों पे फोकस करना है, क्योंकि application काफ़ी स्मॉल application है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, बट इसकी जो coding है वो थोड़ी सी एडवांस है। नाउ गाइस अब हमें इन सभी एसेट्स को एक्सपोर्ट करना है, तो चलिए एक करके इनको एक्सपोर्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं मेन स्क्रीन को सिलेक्ट करता हूँ और कंट्रोल ई प्रेस करता हूँ। अगर आप मैक पे होंगे तो आपको कमांड ई प्रेस करना होगा। तो कंट्रोल ई मैंने प्रेस किया, तो आपको यहाँ पे Android सेलेक्ट करना है, क्योंकि आप Android के लिए एसेट्स को एक्सपोर्ट करो, और मेक श्योर कि यहाँ पे आप एम डी पी आई रहने दो, जो कि मिनिमम डेस्कटॉप पिक्सल इंडिपेंडेंट है। तो इतना ही हमारा डिवाइस होता है, जो मेरा फिजिकल डिवाइस है वो यही सपोर्ट करता है। एंड देन इसके बाद अप टू अब हमारे एडवांस आ चुके हैं। तो एल डी पी आई वाला तो अब डिवाइस ऑलमोस्ट खत्म ही हो चुका है, मीन्स अब ये बहुत ही रेयरली चांस है कि किसी के पास होगा। देन इसके बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं मैं डेस्कटॉप पे से कर रहा हूँ और weather app assets नाम का फोल्डर बना रखा है, जो कि ये हमारा वेदर फोल्डर है। तो अगर आप जब इसके अंदर देखोगे तो और भी आपको एसेट्स इसके अंदर नजर आएंगे। सिंपली मैं करता हूँ click on export, then you can see ये आ चुकी है हमारी मेन स्क्रीन बीजी, जो कि ऐसा अभी एम डी पी आई फोल्डर के अंदर हूँ मैं। तो अगर आप एक्स एच डी पी आई में जाओगे, ट्रिपल एक्स एच डी पी आई, यहाँ पर आपको थोड़ी ज़्यादा और एच डी दिखेगी, बट ये इमेज थोड़ी ब्लर हमने इफेक्ट वाली बनाई है क्योंकि इसके ऊपर हमें एलिमेंट्स को प्लेस करना है। क्रॉस करता हूँ वापस से, एंड नाउ अब ये हो चुकी है। अब इसी तरह हमें सिटी स्क्रीन बीजी को भी एक्सपोर्ट करना है। तो मेक श्योर कि जितनी भी आपने जो नेमिंग रखी होगी वो छोटी रखनी है। अगर आपने बड़ी रखी तो आपको बिल्ड प्रोसेस के समय एरर मिलेगा, बिकॉज Android फाइल सिस्टम जो होता है वो स्मॉल कैप्स को ही एक्चुअली में वर्क करता है। देन यहाँ पर आपको अपना बैक बटन है इसको एक्सपोर्ट करना है, तो control E and export. Then the background of our edit text, control E and export. इसका भी नाम आप देखें सिटी व्यू टेक्स्ट बीजी, तो सिटी टेक्स्ट व्यू बीजी मैंने रखा है। Then control E and then export. And then finally guys जो हमारा नेविगेशन बटन उसको हमने एक्सपोर्ट कर दिया। एंड नाउ फाइनली अब हमारा जो क्वेश्चन मार्क है इसे हमें एक्सपोर्ट करना है। तो एक चीज़ का अगर आप यहाँ पे ध्यान देते हो, जो एक्सपोर्ट बटन से पहले इसको मैं यहाँ पे रैप से इसको कुछ इस तरीके से कर देता हूँ। तो सिलेक्ट करते हैं, इसको थोड़ा छोटा करते हैं, तो छोटा ये होगा नहीं, तो अगर बड़ा करें तो ये इस तरीके से डिस्प्ले होगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे इसको सिलेक्ट करते हैं और control E and then export.
तो गाइस अब हमारे ये आ चुके हैं सारे एसेट्स। तो जैसा कि मैं कह रहा था कि थोड़ा सा अगर आप देखें तो इसकी जो वर्टिकली डायमेंशन ज़्यादा है, तो जब रैप कंटेंट करेंगे तो थोड़ा हमें यहाँ पे ध्यान देना होगा। बट डोंट वरी, बाकी जितने भी एसेट्स हैं उन सबके डायमेंशन ऑलमोस्ट सेम है, बिकॉज हमने एक स्क्वायर का कंसेप्ट यूज़ किया था। थोड़ी बहुत चेंजेस हैं, बट क्योंकि इतना ज़्यादा अगर आप बिल्कुल प्रेशियसली करेंगे, मीन्स बिल्कुल टाइम लगा के करेंगे, तो आपको ज़्यादा अच्छी डायमेंशन मिलेंगी। So that's it for this video guys. हमारे सारे एसेट्स रेडी हैं। अब इनसाइड दी Android Studio हम स्टार्ट करेंगे coding करना हमारी इस पर्टिकुलर weather app के application को। तो सबसे पहले हमें डिजाइन क्रिएट करना होगा, देन उसके बाद हम राइट करेंगे code to parse the JSON data, because हम एपीआई का यूज़ करें तो एपीआई हमारे को रिस्पॉन्स देती है, तो हम गेट डेटा रिस्पॉन्स का यूज़ करें। हम कुछ पोस्ट नहीं कर सकते क्योंकि हमें सिर्फ डेटा गेट ही कर सकते हैं थ्रू एपीआई, क्योंकि हमें थर्ड पार्टी एपीआई को कॉल कर रहे हैं, हम उसमें डेटा पोस्ट नहीं कर सकते क्योंकि हमारे को पोस्ट करने की अथॉरिटी नहीं होती, क्योंकि हम सिर्फ डेटा को गेट कर सकते हैं। तो सारा मैं आपको समझाऊंगा concept by using some diagrams वगैरह। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है सीरीज, सो डेफिनेटली आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही मैं नई वीडियोस अपलोड करता हूँ। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, see you in the next video.